हेलो दोस्तों, आप सभी का अपने चैनल में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। चलिए फ्रेंड्स, आज हम फ्राइड राइस बनाएंगे। तो इसके लिए फ्रेंड्स हमने पत्ता गोभी लिया है एक छोटी, और एक शिमला मिर्च है, इसको मैं छोटे छोटे काट लिए हैं। मिर्च अपने हिसाब से जितना तीखा खाना हो, और एक बड़ी प्याज है। तो चलिए, और हमने ये बचा हुआ मेरा चावल था फ्रेंड्स, तो मैंने इसको रख दिया था फ्रिज में। ये ठंडा हो चुका है, बिल्कुल ही गर्म नहीं है। तो आप ठंडा करके चावल यूज़ करें जब भी इसको बनाएं। तो हमने एक कढ़ाई रखा, उस पर तेल डाला है लगभग दो बड़े चम्मच, और हम तेल को फ्रेंड्स ऐसे पूरे कढ़ाई में फैला देंगे। और गैस को फ्रेंड्स हमें सारे प्रोसेस में तेज़ ही रखना है, गैस को धीमा नहीं करना है। तो इस चीज़ का आप विशेष ख्याल रखें कि गैस को धीमा ना करें। इससे होता है फ्रेंड्स आपके जो चावल बनेंगे वो बिल्कुल ख़राब ही हो जाते हैं। इससे होता है फ्रेंड्स ज़्यादा देर आप बनाएंगे उसको ना तो सब्जियां भी वो क्रंच नहीं रह जाएगा सब्जी में, और हमारे चावल बिल्कुल चिपक जाएंगे। तो फ्रेंड्स हमारा हो चुका है। इसमें हम प्याज और मिर्च डाल दिए। फ्रेंड्स जीरा नहीं डालना है, इस चीज़ का विशेष ध्यान दें। जीरा से टेस्ट जो है बदल जाता है, तो फ्राइड राइस का वो स्वाद नहीं आता जो हमें रेस्टोरेंट वगैरह में आता है, तो वो नहीं आएगा। इस चीज़ का ध्यान रखें, जीरा ना डालें। और अपना शिमला मिर्च डाल देंगे और हाई फ्लेम पे इसको लगभग एक मिनट तक हम भूनेंगे। तो फ्रेंड्स हमें इसको पकाना नहीं है, इसका क्रंची रहे इतना। तो बस फ्रेंड्स हमें इसको पकाइए नहीं, इसको हाई फ्लेम पे ही एक मिनट तक भूनिए और गैस को धीमा नहीं करना। मैं आपको बार बार बोल रही हूँ दोस्तों, इससे टेस्ट नहीं आएगा आपको जो एक टेस्ट आता है चाइनीज़ फूड जब जाते हैं रेस्टोरेंट वगैरह में खाने, तो हमें वो टेस्ट चाहिए ना, तो उसके लिए फ्रेंड्स हमें हाई फ्लेम पे ही करना है। तो फ्रेंड्स आप इसे बचे चावल से ही बना सकते हैं, चाहे तो आप चावल basmati वाला आप कुक कर लीजिए उससे बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने पत्ता गोभी डाल दी, इसको मैं एक मिनट तक भूनूंगी बस। तो इसमें पहले हम soya sauce ऐड कर देते हैं, एक चम्मच है ये फ्रेंड्स, तो बहुत ज़्यादा soya sauce न डालें, एक चम्मच ये wite veniger है ये, और मैंने ये ग्रीन वाली जो मिर्च वाली होती ना सॉस वो डाला है। आप अगर मीठा खाना चाहते हैं तो आप केचप डाल सकते हैं। और एक चम्मच ये है काली मिर्च का पाउडर है, और नमक स्वाद के अनुसार डाल देना है। और एक चम्मच ही शेजवान चटनी मैंने डाला है। फ्रेंड्स अगर आप स्पाइसी नहीं खाते तो आप इसको स्किप कर दीजिएगा, आप केचप डालिएगा टोमेटो। बस फ्रेंड्स इसको एक मिनट भूनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना, एक मिनट से भी कम ही भूनना है फ्रेंड्स, क्योंकि हमें इसका कलर नहीं चेंज करना है और ये क्रंची ही रहे। बस अपना चावल डालेंगे जितना हमें खाना है, कम ज़्यादा आप जितना अपने हिसाब से कर सकते हैं। बस इसको बिल्कुल हल्के हाथों से चलाना है। फ्रेंड्स मेरा थोड़ा लाइट की प्रॉब्लम रहती थी इसलिए सही से दिखता नहीं है, नहीं तो बाकी वैसा ही दिखेगा आपको जैसे रेस्टोरेंट वगैरह में आपको मिलता है खाने के लिए वैसा ही कलर रहता है। तो थोड़ा लाइट का इशू है फ्रेंड्स बस। तो इसको हम हाई फ्लेम पे एक मिनट तक भूनेंगे और गैस को धीमा नहीं करना। मैं फिर से बोल रही हूँ फ्रेंड्स, नहीं आपके चावल जो है बिल्कुल टूट जाएंगे, क्योंकि इसे पानी छोड़ने लगती हैं सब्जियाँ वगैरह, और नमक भी पड़ा है, तो इस चीज़ का विशेष ध्यान दें। बस इसको हल्के हाथों से ऐसे उठाना है और इसको पलट देना है बस ऐसे। आपको वैसे नहीं चलाना जैसे हम चलाते नहीं दाल वगैरह चावल, ऐसा नहीं चलाना हमें, बस इसको उठाना है एक तरफ से, बस पलट देना है। तो देखिए जैसे मैं कर रही हूँ फ्रेंड्स। और अब हमने गैस को बंद कर दिया है। बस फ्रेंड्स चलिए फटाफट सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आए तो थोड़ा सा भी तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Bye bye.